तुम्ही विश्व करता तुम्ही विश्व जोती में ए प्रान भरता तुम्ही काल के काल हो चक्रधारे स्वेकारो स्वयम बंधना अब हमारे तुम्ही कर्ष़ी से तुम्ही जाय अब ह Bam कर दो जाओ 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 जा अजसाल को छोड़ा हुआ पर जाल एक धरती है, एक है गगन, एक मन मेरा एक है लगन, वो सगन एक धरती है, एक है गगन, एक मन मेरा एक है लगन, वो सगन जितनी उंबर में है तारे, जितनी उंबर में है तारे, सागर में रतन जितनी न्यारे ओ, मेरे नैनों में युतनी तेरे सपन वो सगन एक धरती है, एक है गगन, एक मन मेरा एक है लगन, वो सगन ओ, चन्दा तोरी मैं हुचकोरी जनम जनम का नाता ओ, चन्दा तोरी मैं हुचकोरी जनम जनम का नाता प्यार हमारा रोज का गगन में तारों के दी चलाता ओ, इन तारों में चमके मन की यगन वो सगन एक धरती है, एक है गगन, एक मन मेरा एक है लगन, वो सगन चाहे तोटे जीवन भी ना, चाहे तोटे तान भी याँ चाहे तोटे जीवन भी ना, चाहे तोटे तान भी याँ लेकिन कभी न तोटे मन भी मज़र मज़र जुकात याँ पापिया छूते ना अपना ये बंधन वो सगन एक धरती है एक है गगन, एक मन मेरा एक है लगन, वो सगन एक धरती है एक है गगन वहवा, वहवा, क्या कहने है, क्या कहने है तुम्हे कोयल कहूं, मैना कहूं या तान सेन की बेटी कहूं मेरा नाम लता है, तभी तुम उसकराट के फूल जड़ रहे है वहवा, बिल्कुल काली नागन जैसी है तुम्हारी चोटी फर्क सिर्फ इतना है कि उसे देखकर डर लगता है और इसे देखकर प्यार उम्र बस बस रहने दो, बनाना तो कोई तुम से सीखे कभी चोटी की तारीफ और कभी आवाज की तारीफ यह तारीफ नहीं, रानी दिल की आवाज है सच कहता हूं लता, तुम्हारी आवाज मेरे लिए संगीत बन गई है कितनी मीठी है तुम्हारी आवाज ओफो यह है मीठी आवाज यह आवाद नहीं, फर्मान है फर्मान, बाक्षापू की नंगी ये फैर दौरना पड़ता है इसे सुनता आवी, आवी, कोवचे, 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 क्या हुखो में हुजूले वाला मेरी रानी को भूख लगी है, बंदा लाचार है हुजूर अच्छा लो, तुम इसे रखो, मैं तुम हरेगे पहरे चाय बना देते हुए चची बेची, हम दप्तल श्याए हैं, इजाज़त हो, तो कप्ले बदल ले, तुम जो ना चुपचाप लेजा पालने में, वाव वाव बद बद फिर शुरू कर दिया बमिन के भू़ कि पचाप औरो तुम अलऑ गटन अरे, एक भी तो असमि नही तेरी आखो में खामा खा बना रहे हैं, मुझे चला अन्य मा के पास ऑ्प देखो लिए जुटी का हरुषै में रहे हैं अरे तु क्या करूं, उपनी इस बला को, उतो हो तो, मैं चाए बना लेता हूं बस इतने महीत तंग आ गए तुम उठो तो क्यों शशी, अपनी बाबु जी किनी चाय नही बनाने दो दो बाबु जी खुद चाय बना लेंगे आहाँ देखो शशी, तुम्हारे बाबु जी चाय बना रहे हैं देखो, देखो, देखो अरे, चुपो गई मैं कौन से काटे चुपो रहा था तेरे बच्चे को बहलाने के लिए औरत का दिल चाहिए चाय बनाने के लिए औरत के हाँ चाहिए सच तो है, लो, समालो इसे बड़े चले थे चाय बनाने बकवास करते हैं ये कभी लोग जो कहते हैं औरत के हाथ फूल की तरह कोमल होते हैं मैं तो कहता हूँ लोहे की तरह सक्त होते हैं अवरत फुल के तहरा नाजुक भी होती है और लोही के तरह साइht bhi अचह, चलो! जल्दी जल्दी चाय पीलो हमारी मुन्नी लानी का हुक्म है कि आज घूंने जाना होगा मुन्नी घूंने जाएगी, मेली मुन्नी तघूंने जायगी यह बाबुजी, हमेली मुनी तो गूबुने, है है, है यह जी मुनी यह बाबुजी, है है, है हाँ, अब हमारी शशी बंबई की सेर करेगी, क्या मतलब, बंबई तो बादला हो गया है मेरा, सच, कितना अच्छा हुआ, कितने दिनों से मेरी खोःष थी, कि मैं बंबई देखाँ, अब हमारी सची बंबई की सैर कलेगी, समंडल देखेगी, जहास पर बैठेगी, चोपाटी की सैर करेगी, क्यों जी, यह चौपाटे क्या है बंबई में? लोगों की जेप को चौपट करने वाली जगा भेल पूड़ी वाला पापड़ वाला कुलफी कुलफी मलाई का बर्य मौंभली का होला, खाने वाला भोला अरे मज़दार होला, अरे बालुरेत की मुंख़़ी करमा गरम खाऒ, चम्पी ती, लोमाली ती, लोमाली ती, लोमाली ती. देखी मैंने तुम्हारी चौपाटी, अरे हाँ, बंबई की चक्र में ये बताना तु भूली गया? अहा, ये क्या है? शच्छी बीटिया के लिए लॉकेत है कैसा है???? बहुत सुन। दर है यह भी सुन। दर है पहने वाली भी सुन। दर है और इसके अंदर क्यों कैसी रही बहुत अच्छा किया यह अपने दिमार की करामात है ले नफल, पहनो कितना च्छा बच बच भूशन मालूम होता है, अब अंदर आजा मैं काम कर रहा हूँ नमस्ते भावी, ये ये काम हो रहा है आई भावी, नमस्ते बैच्छो न कामिनी भूशन, तुम्हे खुशकबरी सुनाओ अगले मैने की बीस तारीक को मैं भी बंबई जा रहा हूँ क्यों? तब आदला हो गया है ना इंका हाँ, तो खूब गुदरेगी जो मिलवाज़ें के दीवाने दो यू को हमारी शशी बीटिया जो है बंबई आ रही है हम तो शशी बीटिया को परसों अपने साथ ही ले जाएंगे बंबई क्यों बेटी, चलोगी ना मेरे साथ क्यों शशी बेटी, जाओगी ना अपने अंटे के साथ जुरू जाएगी अरे तु बैटला यार नहीं भाईया, अभी मुझे दूसरी जे के जाना है मैं तो सिर्फ ये कहने आया था कि कल मेरी सालगेरा है और तुम दोनों को आना पड़ेगा और लता को गाना भी पड़ेगा ना बाबा, तू मैं नहीं आऊँगी आऊगी कैसे नहीं, घंसिट के ले जाऊँगी घंसिट नहीं की जरूरत नहीं भावी, हम तो सर के बल चले आएएगे और अगर ये नहीं काएगी, तो हम गाएएगे प्रामिस, आओ जी भूलना नहीं, शाम को साथ बजी को तो सवेरे चले है सुबा आने के दरोत नहीं शाम को साथ बजी आएगे अचा ये भगाता क्यों है कितने बेर कर दी तुम्हे सार बजय कहा था ना पुशन में हाँ हाँ याद मुझे वो ओफिस में जरूरी काम हो गया तुम तो तयार हो जाओ मैं तो बिल्कुल तयार हूँ तुम मैं भी तयार होता हूँ दुलारी आई बभुजी क्या है बभुजी अरे इतने जल्दे सोगे शेशी सारा दिन खेलती जो रही है मैंने कहा शेशी तो सो गई है अब तुम ही चले जाओ कामनी से मेरी तरफ से मौफी मांग लेना ये कैसे हो सकता है तुमें चलना ही चाहिए ने तो लोग बुरा मान जाएंगे अच्छा तो तुम इसके पास ही रहना हम लोग जल्दी वापस आ जाएंगे और हमारे आने के बाद ही घर जाना बहुत अच्छा है चलिए नमस्तर बिगी जी दुलारी ए दुलारी आई रामी अरी जल्दी आना क्यों इतना शोर मचाती है अंदर बच्चे सो रही है क्या घर जा लेका इरादा ले जाना तो है लेकिन थोड़े देर बाद क्यों मालकिन दावत में गई है बच्चे सो गई थी मेरे पास छोड़ गई है आना बै इकठे घर चलेंगे तो चाल गली के बाहर पूजा हो रही है थोड़ा परशात ले अरे नावर तूजा बच्चिया के लिए अरी चालना भार से दर्वाजा बंद का देना अभी थोड़ी देर में आ जाएंगे अरी चालना क्या नख्रे करती है हाहाः आप लोग धरा खामोश हें यहां मैं शेकर चीम आप लोगों को एक गाना सुना वी जाय अपट खाने कावाद को जान आथा लीजे रिऑ खाने कावाद को गाने नहीं आथा और आप कहिए की गाना गए कर यामस्सक्ता हमकरagar अनल चानवाय। आप कई दो कर दीजिक है, बहुंत आच को कुलम धजिक पनाखिक संप स्रस्डान भावि, तो वे भावनतॡ तुम्लों के काल थे खाल जा मतिक हैgefलाए ले जो तेरा जी में, आय बो कर, बस, ले. टंगरमबाजी, ऐसे तो ये दुनिया बाबू आघवा जलमटी है, सीधे साधे भोजू बनते, खाते फिरल्टे टाग कर, चलते पुरजे चटमट चाटे दूद मलाइशाक कर. चुरी बगल में मुख में राम क्या कहने वाजी वाजी दिखडंबाग इसकी पगड़ी उसके सर पे दुनिया गो रग धन्दा गुरु घंटाल सभी से कहते छपटके डालो भंदा नमक मिची गरम मसाला कपड़े वाला जूते वाला सम्मे है गळबल गुटाला दूर्द में पानी दवा में पानी सम्में रगणम रगणा कमरा है तो पगड़ी और पगड़ी है तो पगड़ा पंज़ा चक्का चता अठा पैसे की है लधम लट पैसा बनाएये भाईया बाभी चाची और चाचाजी के सब्सक्राइए आुएयो डड़े, आई क्यूड़े, आई क्यूडे, यूड़े, जें मैं जब कलदार हो, बंगला मुधर कार हो, चोरवी साहू कार हो, दुनिया गुल जार हो अरे जेब में जब कलदा रहो, बंगला मोटर का रहो, चोर विसाहू का रहो, दुनिया गुलजा रहो भैशो थारे पाशो एतो राणी बोले आवो, आवो, तमारी तमें हमारा शा माटे शर्मावो एक आख से बोले ना जी, एक आख से अहां जी तिकडंबा अँ मिया रॉजी बीबी रॉजी क्या करेगा काजी तिकडंबाजी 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 अचाओ करेट भास यज ये सकते हो एकी जेढने तोल, सकते होंभाइ़ लाँ, बढु़े फारी लेढने जाँ जाँ, जाँ, जाँ! जाँ, जाँ Time Take, जाँ जाँ, जाँ जाँ But game! जाँ. जाँ, जाँ प्राइब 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 प्राइ लड़ा! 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 ब मत.. ब मत अलोरे यह रुम जचजू मैं सुहाग भरी माते सी जा रही हूँ तुम्हारे चर्णों में सुख सेवर रही हूँ लेकिन मुझे इसकी जित्ता है मैं शादी नहीं करूंगा लता तुम शादी जरूर कर लेना लेकिन नहीं पात मेरी बच्ची से कैसे सुलू करेगी लता, मैं शादी नहीं करूंगा मेरी बच्ची का ख्याल रुक्ता तुम्हार जरू मताव यह बे सहरा हो गए माजी मेरी सारी खुशी चली गए सब सुख लूट गया मेरा जरूमत मेरे बच्चे जरूमत इंशुर के आगए किसी की नहीं चलती सबर कर कैसे सबर करूं माजी मुसीभदों का पाहर जडूट पड़ा मुझ पर अब नौकरी करूंगा या इसे समालूंगा तो इसकी फिकर नकर देता मैं इसे गाओं अपने साथ से जाओंगा तो अपनी नौकरी समाल बगवान मिलने पर हमेल लिख देना बंबई जाना होगा हाँ माजी कितनी खुश हो रही थी बंबई देखने के लिए बगवान का घर जो देखना था उसे फिर बंबई कैसे जाती जो बगवान की मरसी कब जाना होगा वीस तारीको अच्या, अलाम मुनी को मुझे देता मैं समाल लंगई बेटा इसाए यह हमारी लता की आखरी निशानी है इसकी जानी है अच्यारी के किस्मत में मा का सुख नहीं था शेकर के लिए तो बहुत मुश्किल ओगया इसके लिए बहुत फिकर करता था और पर समोकरी का सवाल इसलिए मैं से अपने साथ से आई यह तो तुमने बहुत अच्छा किया किसा सा के भूशर के यहां ठहरूँगा, मकान मिलने पर हमां सबर कर देगा अगवान उसे दुखतान करने की शक्ति दे मेरी बच्ची, मेरी पिट्ची अरे देख क्या रही है, खाती के नहीं वेटा, खाना मैं तुमारे हाथ से खाऊंगी अच्छा बबा मेरे हाथ से खा, और जिस दुमागर कभी ना हुई, तो अगर घुकी रहना अच्छा मैं ना किसे खत लिख रहे हो? तुहारे पिता जी को क्या लिख रहे हो? लिख रहा हूं, के शशी अब बहुत बड़ी हो गई है इसलिए जल्दी से उसे अपने पास बुला लो मेरे पिता जी यहां क्यों नहीं आते? आएंगे बेटा, वो जुरूर आएंगे इसलिए तो खत लिख रहा हूं अच्छा, अब तुम हिलना नहीं, मुझे लिखने दो अरे भाई, नाश्ता छंडा हो रहा है इसका खत है तर आम बेदू सुने आया भाई, आया कभाई खरियत तो है न? अरे भाई, शशी की नानी का खत आया है लिखती है, शशी बड़ी हो गई है उसकी पड़ाई के इंदजाम गाउं में नहीं हो सकता मैं सोचता हूँ, शशी को यहीं बुलवा लो सोचने के क्या बात है, फ़ोरां बुलवा लो अब तो मैं उससे पैसान भी नहीं सकूँगा चार साल हो गए शशी को देखे यह बंबई शहरी कुछ अजीब है जो भी यहां आया, यहीं का हो रहा है भई अब तो कहीं मकान दिलवा ही दो फिर वही बात, यहां कोई तकलीफ है दुझे अरे तकलीफ की बात नहीं, शशी को और उसके नानानी को यहीं बुलाने का विचार है तो बुला लो उनको, मकान की क्या जरूरत है? जरूरत क्यों नहीं भाभी, जब अखेला था तो अलग बात थी लेकन अब सब का यहां रहना बड़ा मुश्किल है बंबय में सब कुछ मिल सकता है, लेकिन मकान का मिलना मुश्किल है अरे हाँ, राधा किशन महल में एक बलाख है लेकिन यार वो आदमी बड़ा संकी मालूम होता है फिर भी चल के कोशिश करते हैं राधा किशन महल कमारे और रंडवे के लिए जगा नहीं यह कैसे हो सकता है? अरे यार इसने तो साफ लिख रखा है फिर क्या फाइदा बात करने का? चल अरे तू ठैना यार मैं सब बात कर लूँगा तू का घवर आता चल अंदर चल तू पहले चल कौन है? जी राधा किशन जी भाबी कोई आये है कौन आये है? कौन होजी तू? मेरा नाम है भूशन भूशन अर इनका? जी इनका शेखर भूशन और शेखर कौन शेखर? कौन भूशन? कहां से आये है? जी यही से आये है राधा किशन जी है नहीं भाईया तो नहीं है मैं हूँ भाबी है क्या क्या काम है जी हमें राधा किशन जी से कुछ काम है तो उने से पूछ लेने कहां गए है चारी या शोदरा हुए you पागल खुना है ये तो यए तो हम बंबई में टु पाँलектор नहीं में सुटी जैसा भी मिले ले लो रूसमेह Compare काम चला उमनी है तुम आमीर है येही है बैखर चाओ कुर्से पर हाथ अरे जानना पचान आज कुरूक हाव ये तक रे all ओढसे कऊ हाँ, मेरी खाथी है न, मुज़रत पागल जी हाँ क्योधा आने से रस्टी बिख रही है ना जाने किस पागल में देख दिया इतना बड़ा कागस ये बोर्ड नहीं पढ़ा रंडवे और क्वारे के लिए इस मकान में जगह नहीं है अगर आप कहएं तो हम साल भर का के देटेटे हैं... किसधार मालूम होते हो साल भर का किराया दे दो और जाओ तो कली मकान में आजाओ पर हाँ पिन महिने के बडर्शाखर वरत घर में आ जानि चाहिए भगवान चाहत इस से पहले आ जाएग तो फिर और भी अच्छा है मेरे कुछ रूल याने काइदे हैं हमेसा मन्जूर है बगैर सुने ही मन्जूर है नोट कर लो किराया 40 रुपई दस बजे बती बंद नल पर कपड़े धोना मना सफाई का खयाल कोले का इस्तेमाद तुम क्यों लकड़ी जलाते हो मैं मकान माली थी चाय लकड़ी जलाओं चाय घर में हाग लगाओं किरायदारों कि साब में चबड़ चबड़ मत कर जा अंदर जा पर अभी तु आए थी अंदर से तो बाहर जो जा ने बाहर ने जाँग न अंदर जाँग खासा तो फिर मन्जूर है मन्जूर जी आईए तो फिर मकाम देख लेजिए आईए आईए तर्शीफ लाईए ये है वकार ये बैठने का कमरा है इदार आईए ये है रसोई खास देख अंजीथ ही आप अपनी ले आईए इधर आई ये है सोने का कमरा देखे देखे ये आवाज पास में पहाड उडाते हैं दिन में दो बात दोबेर के खाने के बाद और शाम के खाने से पहले हाँ कोई बात नहीं हाजमे के लिए अची जिए अधर पड़ जाती है वह पेश की दीजे ना ओ ये जिरा दो सरोपे हैं लीजे ओ पैसे माया अपना काम तो हो गया ओ माया आती हूं क्या है ये मेरी धरम पत्नी माया और ये हमारे नए किरायदार बड़े भले आदमी मालू है मालू है अरे हाँ अभी अभी तो आये थे ओ लो ये रुपए संभाल कर रख दो ये शोद्रा ये रत्ती रत्ती घर में रखनी जो और ये इंधन इंधन घर में शर्म नहीं आती जो भी रास्ते में पड़ा मिलता है उठा लाते हो घर पकुडा घर बना रखा है ये शोद्रा फेक अरे तु अभी तक खड़ेगे जा रख दे इसे जा जाते है तो कव आएंगे आप जी बसे दो चार दिन में आ जाएंगे बस आई जाएएगा नहीं तो फिर मैं किसी और को दे नूँगा पर आई जाएगेगा बहुत से लोग मेने पीछे पढ़ रहागे एक धर्ती है एक है गगन एक मन मेरा एक है लगन ओ गगन एक धर्ती है एक है गगन एक मन मेरा एक है लगन ओ सजन ओ चंदा तोरी मैं हुचकोरी जनम जनम का नाता ओ चंदा तोरी मैं हुचकोरी जनम जनम का नाता त्यार हमारा रोज का गण में तारों के गई चलाता ओ इन तारों में चमके मन की यगन ओ सजन एक धर्ती है एक है गगन एक मन मेरा एक है लगन ओ सजन चाहे तूते जीवन बीना चाहे तूते तातियां लेकिन कभी न तूटे मन की मज़र मज़र जनका दियां पापिया छूते गा अपना ये बंधन ओ सजन एक धर्ती है एक है गगन एक मन मेरा एक है लगन ओ सजन एक धर्ती है एक है गगन ये लटा की आवाज नहीं तेरे मंग की आवाज थी सामका वहम हो गया तूजए वहम नहीं भूशन मज़वक जाग रहा था किताब पढ़ रहा था बिलकुल वही आवाज वही दर्द वही गीत वहम निकाल दे और घर जाकर आराम जाए अब कहा वहम निकाल दे और घर जाकर आराम कर जाए अरी छोड़ना जाने भी दे लेकिन कहां जाएगे तुमारी बीबी कहते थे के तीन महीने में शादी कर दूँगा जी इसी इंतिजा में लगा हूँ यह आप क्या कह रहे हैं आप मेरी शराफत पर भरोसा रचिए तुमारी शराफत से मुझे अपनी बदमाशी पर ज्याना भरोसा है तीन दिन में मकान खाली हो जाए वरना मैं सामान के तुम्हे बाहर फेक दूँगा बड़े बड़े गुंदों पे छक्षे चुड़ा दिय मैंने तुम तो हो किस खेब की मुली क्या समझता है अपने आपको बगैर फौसदारी किये ये निकलेगा नहीं पर मैं भी बेटा को इस मकान में क्या बंबई में रहना भुला दूँगा ओहो क्या बात है क्यों बड़बढा रहे हो बड़बढाऊंगा नहीं देमान में ज इसलिए क्वारिय और रंडुय को मकान नहीं देता था कोई बात नहीं तीन दिन की मुलत देकर आया था पर अब तो ऐसे जलील आदमी को तीन मिनिट ने ठहरने दूँगा अरे सुनो तो जब भी किसी से लड़ने जाता हूं पीछे से टूप देती है फूट मुझसे क्या कहना है तुम तो पागल हुए हो क्यों यह शोदरा के लिए लड़का तलाश करते फिरते हो क्यों नहीं कर लेते इसी से बात लड़का जवान है सुन्दर है कुमारा है और शोट करता हूं अगर शेखर मान गया तो चट मंगनी और पट भ्या कर दूगा बहिया बहिया सुनो जब मेरा ब्या होगा ना तो हम दोनों की पोटो इसी अखबार में चपपाना सारी दुनिया देखेगी अरे कभी तो अकल की बात किया कर अगर शेखर को पता चल गया तो बना बनाया काम बिगड जाएगा हे भगवान अब तो इस पागल की फरियाज सुनने कब तक बैठाए रखेगा इसी अच्छा मैं अभी शेखर से बात करके आता है जला ख्याल नहीं कौन किस काम जा रहा है जट चींग दिया जा एक गिलास पानी लाग शावाज शावाज रहने दे पानी दो हो गए चींगे क्या मैं अंदर आ सकता हूँ आए आए बैठिये बैठिये अब मैं रोश में हूँ मैं खामा खा तुम से चगडा मुझे पता ही नहीं था कि तुम इतने अच्छे और काम के आतनी हो अच्छे नहीं गलती मेरी दूसरा मकान मिलते ही सरा जाओंगा मैं जाने दूंगा तब ना पाव में महबत की बेडियां डाल दूंगा यहीं तो सम्झाने आया हूं बरकुर्दार बात यह है कि तुम्हारी भावी कह रही थी कंदे पे नरका और शैर में डिंडू अच्छा बाबा आज़ा अच्छा बाबा बरकुर्दार कुछ पागल सा मालू होता है कौनो तुम्हारी आपके जगा, भूलो गई हूँ आप्माली प्रुम्हारी कर में तुम्हारी कॉर्ण कर का बाबा कॉरुम्हार कॉरुम्हार कियो शेकर बाबू क्या बागा यह तो ठीक है ना हम आप कीजिए मैं जरह आराम करना चाहता हूँ हा viene जरूर आराम करो लाओ सर दबादू नहीं नमे लेके मिहरबानी किसमें महरबारी काएगी अगर अपने अपनों के काम ना आएंगे तो क्या किराय के आदमी काम आएंगे मैंने आपसे आर्ज किया ना आप मुझे अकेला छोड़ दीजे वह यह इकेला पन मुझे बहुत खटकता है मैं तो मरना भी दोचार के साथ ही पसंद करता हूँ क्यों दीवी होती तो आती ना काम इस वक्त खैड कल से मैं ये शोद्रा को भेद दूँगा काम काज के लिए अभी तो मैं ही तुमारा सर दबा देता हूँ अब आपको कैसे समझाओं मैं आपके आगे हाथ जोडता हूँ आप मुझे अकेला छोड़ दीजे इकेला छोड़ू तुमारे दुश्मनों को पर इस वक्त तुमारी यही मर्दी है तो चला जाता हूँ फिर आ जाओंगा किसी चीज की जरूरत हो तो कह दूँगा आपको नमस्ते शर्माय में नहीं आप जाएगे अरे यह क्या सौ बार कहा जब जरूरत ना हो बिजनी मत जलाओ पर कोई सुने तो इने बटन नीची के तो करना आता पर ऊपर करते दम निकलता यह दिवाली मनाई जा रही है मेरा दिवाला निकालने को आरे यह क्या भूतूं का घर है जो मंधेरे में बठी ये गली की रोशनी क्या कम है, इसलिए तो कमैटी के मेंबर से कहके सामने खंबा लगवाया आग लगी, कौडी कौडी पर जान देते हो, जैसे सब कुछ छाती पर रखके ले जाओगे जो कमाता है वो ही जानता है, छाती पर रखके तो नहीं ले जाओगा, पर तुम्हारा पेट पालने को तो सब कुछ चाहिए न अब चुब्भी करोगे या बात पर, चुब्भी रहो भावी भावी, बात सब पक्की हो गए? कच्ची पक्की क्या बात बीच में ही रह गई, खैर वो तो हो जाएगा, ये शेकर मुझे कुछ पागल सा नजर आता है तो तुम्हारी बहन कौन सी अच्छी है, राम मिलाई जोड़ी, एक अंधा एक कोड़ी भावी ज़ा जबान बनकर कौन अंधा, कौन कोड़ी अंधा कोड़ी तेरा बाप, तेरा भाई, तेरा सारा खांदान आग लगे, मेरे खांदान दक भाशती है, चोटे खीच कर बाहर नकाले आली ज़ाद लगांके तो देख, खाही जाएगे अरे, ओहो, महले वालों को तो सोने दो, चल तूजा, तुम भी क्या बच्चे के संग बच्चा बनती हो, जाओ दरवाजा बन कर लो कहीं फिर ना आजा भाईया, तुम कल सुबा ही मेरे शादे कर देना, मैं अपस घर में एक मिनत भी नहीं रह सकती हाँ, हाँ, कर देना, हाँ, हाँ, बाबा, सुबा तो होने दे, कर दोगे ना, हाँ, आप तो तूजा तुम्हे भी आराम के वक्ती जगडा करने की सूजती है, जगडा मैं करती हूँ यह तुमारी बहन, ओहो, नाराज होगी, तुरी गाना तो सुना तुम्हेरी ये सूई यही रखने की सूचती है बिल्कुल पागल मालूम होता था पागल नहीं, तेरी आवास का दिवा न होगा तेरे रूप का परवा न होगा हट, कैसे बाते करती हो मैं सच कहती हूँ, मैं कल रात को इतनी घबरा गई थी कि नीम तुक नहीं आई और वह भी जा रहा ना जाने कितनी राते इंजाग कर कटेगा क्यों, तेरी सूरत बस की होगी न उसके मन में तू तो हर बात को मज़ाग समझती है मेरी जगा तू उर्ती तो पता चलता अरे कल रात को यहीं यू आके रिस्ता रोप लिया मेरा मेरा दिल तो धक से रह गया सुनू तो चला, क्या कहती है तरह दिल की धाड़का चल हट शेखर बाबू तुम? तुमारे लिए खीर लाई हूँ मैने इतने बड़े बड़े बादाम, इतने बड़े बड़े पिस्ते, इतने बड़े-बड़े किशमिश डाली है इसमे खाल न? मैं तो कपका नास्ता कर चुका तो क्या हुआ थोड़ा सो और खालो न बहिया ने मुझसे कहा ये शोद्रा जाकर शेकर बाबू को खीर दा, मैं तुम्हारे लिए खीर लाई हूँ खालना गरम-गरम, खालना इसा, एक काम करो, वहाँ टेबूल पर रख दो, फिर खालूँगा हम, ठंदी हो जाएगी, लोग खाले कैसी है? एक काम करो, मैं बाद में खालूँगा, तुम जाओ खाले न क्या हुआ? ये खीर में शक्कर की जगह नबक डाल दिया नबक? क्या कह रहे हो? चेके देखो लाला, फेक दू रहने दो, पैसा लगा है कड़वी दवा की तरह सब पी जाओंगा ये तुम्हारी अकल में बहन ने बनाई है, शेखर के लिए शेखर के लिए? ये खीर शेखर को देने गई है और क्या? माड़ा भया, पर शेखर को खीर दे आई अरे उसने खाई तो नहीं खाई भया, मेरे आखों के सामने खाई खूटे करन, तब तो सब चौपट कर आई क्या बात है भया, क्या बात है तुम्हारी तर्वी तो पीज़ाई अरे सब ठीक है अब तो शेखर इसे जुरूर शादी कर लेगा क्या कहा, शादी शादी तो उसके फरिष्टे भी करेंगे मैं घर से बाहर नहीं निकाल दूँगा ओहो, ओच्छे के घर तीतर बाहर रखूं या भीतर जब देखो मकान की धौश देते हूं अरे इसी धौश में आकर तुमारे बात तुम्हारी शादी कर दी मेरे साथ मकान मालिक हूं तो दौश देता हूं तुम क्या जानो कंगाल घर की लड़की तो फिर क्यों आयते कंगाल की घर सहरा बान कर बस भावी रहने भी दो तुम्हे तो जब जब जगरती रहती हो भया एक बात बताओ शेकर बावी कब आंगे सहरा बान कर Mayor Com to me भाए के घर चुप चुप दड़कीं कर आइसी बात करती है चुप क्या बूरी बात है मिया देखो मेरी शादी शेकर बाबू सरी करना हा किसे दूसरे से नहीं हा वो ही तो कर रहा था, ये खीर खिलाने क्यों ले गई थी शेकर बाबू को क्यों क्या बुरा है ये खीर में? चक कर दे हां चुपकर, चुपकर, शेकर तरी कर दूँगा तेरी शादी, चुपकर जादी अरे उसी से कर दूँगा चादी, रोती क्यों भूशन, इस लड़की की आवाज ने मेरे सीने में दबी हुई लता की याद को भढ़का दिया बिल्कुल वही आवाज, वही हरकते हैं यार, तुए एक काम करना फ़ले उसका पता निकाले, फिर उसके जान पहचान पैदा कर, उसके तो शादी कर ले नहीं भूशन, मैं लता के प्रेम के लिए, शेशी के सुख के लिए, किसी से भी शादी नहीं करना चाता तो तुम्हे उस लड़की का रास्ता देखने के क्या दरूरत, उसकी आवाज सुनने से क्या मतलब मैं उसका रास्ता नहीं देखता, वो मेरे मकान के पास से गुजरती है उसकी आवाज में मुझे हाँ, वो तुम्हे सुन चुका हूँ तु एक काम कर उसकी आवाज का रिकार्ड बनवा ले और जब जी चाहे ग्रामों फून पर सुन लिया गर तू तो मज़ा करता है या और तू बकवास करता है जब तुझको उस लड़की में लता नदर आती है तो तू उससे शादी कर ले किसा खत्म हुआ तू मेरी हालत को नहीं समझ सकता अच्छ मैं जाता हूँ हाँ हाँ क्यों नहीं उस लड़की का आने का वक्त हो रहा होगा दिगरी लेकर बैठे हैं सब करेंगी क्या आप सोचो जी सोचो जी बोलो जी शादे करके बनूंगे मैं तो किसी के घर की रानी पर तन मान्यूं जड़ू लगाँ और भरू मैं पानी पर जब पढ़ने बैठू मैं कोई कवेता कोई कहानी आके पीछे रो रो बच्चे करते मुझे दिवानी गमपद सानी गमपद सानी गमपद कभी समालो बच्चे … कभी समालो आ टागी … लगेन मेरा जी … घर में लगेन मेरा जी वी ए, ए, म, पी ए, जी … वी, ती, भी कॉम, बी, टी तिग्री लेकर बैठे हैं सब करेंगे क्या अब सोचो जी … Сोचो जी … मो लो जी डॉक्टर बन के हर रोगी को पहुचाओं मारा नाम का नाम कमाऊंगी मैं और दाम के दाम चड़े जो बुफार तो लगाओं पे निसिलिन लगे चोट तो लगाओं मैं तीजरोईडिन तु एनसिंपिनन और अरोमेसिन और किसी कुदू एपीसी विटेमिन सब खुछ करूंगे लेकिन करना पाऊंगे एक काम क्या जब करना पड़ेगा आपरेशन चीरफाड के चाम देख देख ये समा भयान दरेगा मेरा जी दरेगा मेरा जी बी ए ए में पी ए जी बी टी भी कॉम बी ए जी दिगरी लेकर बैठे हैं सब करेंगे क्या अब सोचो जी सोचो जी बोलो जी हिराइन बनू फिल्मो की हर दे की आखों में बसूं मैं सब के दिल में समाऊ कोई और्टोग्राफ मागे कोई फोटोग्राफ चाहे कोई पता मेरा पुछी कोई पीछे पीछे आए रुक जाए चलते रही मैं जिधर से आऊ जाऊ लेकिन लेकिन क्या लेकिन जब तक है ये जवानी एकस्टार कहला मुं कभी कदर ना जाए कोई तूटेता रुकी है तूटेता रुकी पीए एमें पीएशदी बीटीवी कॉम बीएसदी दिग्री लेकर बैठे हैं सब करेंगी क्या आप सोचो जी सोचो जी बोलो जी कैसी सोच में दूबे हो कर लो जो करना चाहो काम सभी अच्छे है जो तुम अपना फर्द निभाओ नारी से बनती है कौमे नारी से मिठती है आज तुमारे हाथों में है यकने देश के नौ कोई घर को नमखालो फूई टीचर मन जाओ कोई बनो क लाकार फूई दफ्टर मन जाओ आज हमारे हाथों में है अपने देश की नाव कुछ फिकरों पर चक्षु इसकत अपने भारत की अपने भारत की प अपने भारत की अपने भारत की वी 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 ये वी नमस्ते नमस्ते कल आप का नाच मुझे बहुत पसंदा है बहुत बहुत शुक्रिया आप शायद यही पडोस में रहती हैं हाँ यही सामने गली के मोड पर अच्छा अगर आप जल्दी में नहों तो एक पहला चाय पी दे जाएए जी नहीं फिर कभी है फिर कभी क्या इन्होंने इतनी भावना से कहा है हमें इनकी बात रखने ही जाएए आएए ना आएए आपका नाच और गाना वाकई बहुत अच्छा था इंटरटेनमेंट के अलावा उसमें सीखने को भी बहुत कुछ था शुक्रिया आप लोग यहां तश्रीफ रखिए मैं भी आता हूँ आदमी का दर्दान मालूम होता है हट समयदार भी है चुप रहेगी या नहीं खुबसूरत है पागल तो नहीं होगी नौजवान भी है लीजी आप खाम भार तकल्लूप कर रहे हैं यह तो घरा एक लाकार का स्वागत है बड़ा मजन है आपका यह रेकेट जो टेड़ा हो गया आप भी खाईए ना आप अकली ही रहते हैं जी अकेला हूँ इसलिए अकेला ही रहता हूँ आप खाईए ना जी मैं खा रही हूँ एक बात पूछों आपसे हाँ हाँ पूछे आप उस से रात मेरा पीछा क्यों कर रहे थे उसी हरकत की माफ़े मागने के लिए मैंने आपको बुलाया है बुरा निमानी मैंने तो उस दिन आपको पागल समझा था ठीक ही समझा आपने एक पागल ही ऐसी हरकत कर सकता है अच्छा तो पिर आग्या दीजी चाय नहीं पीजेगा कोई बात नहीं फिर कभी पिने आएंगे आपनी ये तो बताया है आप मेरा पिछा क्यों कर रहे थे चला वो नहीं बताना चाहते तु क्यों हट कर रहे मुगालता हो गए होगा मुगालता तो नहीं छोड़ी इन बातों को अच्छा नमस्ते ये पलड़ा खरीदने का है ये बेचने का कोई गाहक आए तो ध्यान रखना कितनी रद्धी हुई ये पाच्छों सेर है तब तो ठीक है छे सेर के दाम दिये थे बाखी पांच सेर ये भी होगी भाया शेकर के पास उशा बैठी है है उशा बैठी है सुना तुमने इसलिए क्वारे और रंडुए को मकान नहीं देता था बाहर निकाल दूगा बदमाश को उससे बाहर निकाल दोगे तो इससे शादी कौन करेगा वही करेगा वरना बंबई में रहना मुश्किल हो जाएगा बदमाश का भाया ये उशा वहार शेखर के पास बार बार क्यों आती है ये सब तेरी गलिती है जब तुने शेखर से शादी करनी है तो फिर क्यों नहीं रखती उसका ध्यान अपनी भावी से फूछ जब मुझे इससे शादी करनी थी तो इसके घर के सामने विस्तर विछा दिया था तब भी तु मुझे तरस आगी असा अरे जा जा बढ़ी आई तरस वाली तू फिकर मत कर मैं उशा का इन्जाम के दीता हूँ भाईया जल्दी करो ना हाँ कहा ना कितने सेर हुए पाथ सेर ले ये छे से अच्छा मवाजी अरे उपर बैठो उपर बैठो नहीं माजी मैं तो हमेशा इनी कद्मों में बैठता आया हूँ किसी तरह एक छोटा सा बंगला बनवा लिया है तो इसका ये मतलब तो नहीं कि आप लोगों की पराबरी करो नहीं भाईय तुम तो हमारे महमान हो उपर बैठो कैसे आना हुआ माजी दस साल लाला जी का नमक खाया है भगवान उनकी आत्मा को शांती दे एक जरूरी बात कहने चलाया हूँ कहो माजी कसम खाकर कहता हूँ आस तक किसी की चुगली नहीं की एक गुंडा मेरे घर में आबसा है तो फिर निकाल क्यों नहीं देते उसे क्या जी आप तो आजकल के कायदे कानून जानती ही है बदवाश ने मुझे कुछ रकम पेशगी दे दी उपर से हर महीने किराया नकद दे देता है मैंने कई बार जगडा करने की कोशिश भी की पर जब देखो तब टाल जाता है कमाल है राधा किशन जी उसने तुम्हें रकम पेशगी दी किराया नकद देता है जगडा टाल जाता है फिर वो किसी साब से गुंडा हुआ हाँ, इस किस्म के लोग जड़ा उंचे दरजे के गुंडे होते हैं कौरा है, जवान है आसपड़ास में लड़किया बालियां रहती है माफ करिएगा मागी, छोटा मूँ और बड़ी बात मैंने एक दो बार उशा देवी को भी उसके घर देखा है बस यही असकर में चलाया हूं तुम बेफिकर रहो, मैंने अपनी बेटी को पढ़ा लिखा कर समझतार बना दिया है वो जो काम करेगी सोच समझ कर ही करेगी मुझे अपनी बेटी पर पूरा भरोसा है मा, मेरा रैकेट कहा है, मिल ले रहा वुषा रानी घर में है, अच्छा तुमें चलता हूं मा जी, वैसे तो वुषा रानी देवी है, फिर यह सब कुछ कही है गानी मा, रैकेट नहीं मिलता, कहा है? कहीं बाहर तो नहीं भूलाई खोसकता है, शेखर बाबु क्या रह गया हो? यह शेखर बाबु कौन है बेटी? वो हमारे पडोसी है मा, राधा किशिन जी है न, उनके हां नए किराइदार आये हैं, बहुत अच्छे सभाव के हैं बेटी, अब तो सियानी हो गई है, जो कदम भी उठाना हो, सोज समझ कर उठाना उशा देवी नमस्ते नमस्ते, आये न, शेखर बाबु मा, आप है शेखर बाबु नमस्ते माजी जीते रहो बेटा आओ, बैठो बैठियो न जी उशा देवी ये राकेट घर में भूलाई थी मैंने सोचा देता चलू ये जी और मैंने सारा घर चान मारा बहुत अच्छा किया आप टैकेट ले आये क्यों बेटा बंबई में नए आये हो क्या काम करते हो जी दफ्तर में काम करता हूं बंबई में तो लोग अक्सर फिल्मों में काम करने आते हैं नहीं माजी फिल्मों को तो मैं दूर से ही नमस्कार करता हूं मैंने अच्छा बेटा मैं जरा आशनान करा हूँ तुम लोग बैठो बड़ी अच्छी है आपकी माताजी ये रैकेट थेंक यू आप बैडबिंटन खेलना जानते हैं जी नहीं खेला क्यों जी है ना बहुत अच्छी एक्ससाइस है कोई पार्टनर मिल जाए तो जरूर खेल करूंगा तो कल से मेरे साथ चले मुझे कोई दराज नहीं आप मुझे सीख रहे हैं या मुझे सिखा रहे हैं कुछ कुछ सीख रहा हूं और कुछ कुछ सिखा रहा हूं अच्छा चलिए चलिए दिल में हमारे कौन समाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलू तिल में हमारे कौन समाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं किसने मुझे दिवाना बनाया मेरी नजर से मिलते ही क्यों तेरी नजर जुक जाती है मेरी नजर से मिलते ही क्यों तेरी नजर जुक जाती है तेरे नजर से शर्मा कर कुछ कहने से रुक जाती है हम से ये कहना चाहती है क्या खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं दिल में हमारे कौन समाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं किसने मुझे दिवानों बनाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं देख के हमको जूम रहे हैं देखो इन नजारों को सामने जब हो सूरत तुमारी देखे कौन बहारों को ऐसी रुत का क्या है इशारा खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं दिल में हमारे कौन समाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं किसने मुझे देवाना बनाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं दिल में हमारे कौन समाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं किसने मुझे देवाना बनाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं अब तो सोते जागते उत्ते बैठते मुझे तुम्हारा ही खैलाता है लेकिन मैं तो तुम्हारी हूं ही हाँ हो तो लेकिन कहां हूं ऑन जाख से शेवाइन बारी है आधित्रस स्जेए Lulu तूम्हारे प्रेम ने मेरी जीवन का बहुत बढ़ी कमी को पूरा कर दिया और क्या क्या कर दिया बताऊं मेरे प्यार ने तुम्हारे जीवन की बगयां में फूल खिला दिये बेलूं को हरा भरा कर दिया, ठंडी ठंडी हमाय चला दी, मोर नाचने लगे तुम तो मजाग कर रही है, सच कहता हूं उशा, मैं तुम्हारे बगर एक मिनट भी नहीं रह सकता मोहबत हम दोनों के एक दूसरे के करीब तो ले आई है, मगर अभी तक दुनिया की नजरों में हम बहुत दूर है और अब? अच्छा ये तो बता, माजी से पूछा था की नहीं? कह रहे थे कि बी एक मतहान के बाद, सिर्फ चारी तो महने है चार महने? ये चार महने तो मेरे लिए चार साल के बराबर है मोहबत की दुनिया का सूरत जल्दी छिपता है और जल्दी उखता है ये चार महने तो चार दिन के तरह गुजर जाएंगे ये शुद्रा, तुम यह क्या कर रही हो? जारू लगा रही हो तुम्हें कितनी बार मना किया, तुम यह मताय करो तुम मानती नहीं, लाँ जारू में खुद लगा लगा तुम फ़च जारू लगाओगे? हाँ, लाँ कुछ काम नहीं करने देते ये सुनो, क्या शादे के बाद भी तुम जारू लगाओगे? शादी? किसकी शादी? जैसे चानते ही नहीं भाईया, मेरे शादी तुम से कर रहे है मुझ से? ये शुद्रा, जरा अपने भाईया को तो भेज़ दो, मुझे उनसे कुछ बात हैं करनी है शादी कि बारेम कि? हा! हा! मैं तुमसे शादी कर ओुझे हा! हा, तुम भेज तुम भेज़ को! हा! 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 वे ये शे कर वाम, क्या होक मै? हाँ, बैठ लिए रादा किशन जी, आप जानते हैं मैं लड़का हूँ वो तो दुनिया जानती है, मैंने लड़की कब कहा आपको? मगर आप सुनियो तो, और फिर मैं ये अकला रहता हूँ इसलिए तो तुम्हे दुकेला करने की कोशिस कर रहा हूँ क्या कोशिस कर रहे हैं, आप ये ये शोदरा को क्यों भेजते हैं? इसलिए के वो तुम्हारे स्वभाब को पैचान ले, तुम उसके स्वभाब को पैचान लो वो तुम्हारी अकल को ज्यान ले, तुम उसकी अकल को ज्यान लो उस बेचारी को जूटी आशा में डूबो रखा है, खामखा बेव को बना रखा है, जाए, जाकर अपनी बेहन को अकल सिखाईए, और उसके लाएक किसी लड़के से शादी कर दीजे, इसलिए मैंने आपको बलाया था, ठीक है, अब यशोद्रा को तो भगवारी अकल कर दूँगा, मकान मालिक का मुकाबला करतो, यशोद्रा, अब शेखर के पाद जाने की कोई जरूरत ने, कियो, कितना खिलाया पिलाया, आदमी एक दम बेईमान निकला, बास क्या हुई, बस शादी से एक दम इंकार कर गया, मुझे तो पहले ही खतका था, ये बात बनने हुए. तु गोली मार शेखर बाबु को, यहां क्या लड़कों काल पड़ा है, अगर मैं तेरी आर दिन में शादी ना कर दू, तो मेरा नाम राला के से जैकर बाबू से, रहे धुनने वाला चाहिए, यहां एक ती एक अच्छा लड़का मिलता, हो रुमनाओ, ओ लड़का पसंद भेना तुम्हे, शचुंदरमल पीपरी परशाद की कोठी में काम करता है, कंखा तो कम है, पर उपर की आमदनी काफी है हाँ बापकी तो सब ठीक है, मगर तीन बच्चों का बाप है तो क्या हुआ, कौम सी सौध बनके जा रही है, बीबी तो मर चुकी है ना इसकी अब तो इस पगली को भगवान के उपर ही छोड़ दो, चलो आप लड़की की भाव ही है रादय किशन जी, कन्या को ले आईए, लड़का जरा देख ले, और फिर जट से मंगनी कर दे अब ही लाता हूँ, तफ तक आप चाय बगएरा पीजिए यह शूद्रा, पागल हुई है क्या, लड़का देखने आया और तू रो रही है उट, चल मेरे साथ मैं नहीं आउंगी दिमाग खराब हुआ है, शादी नहीं करेगी के तुदिया, मैं तीन बच्चों के बाद से शादी नहीं करूगी क्यों नहीं करेगी, बड़े मुश्किल से लड़का तलाश किया, चल, समिज्जार कर रहा हूँ मैं नहीं आउंगी भागल हुई क्या चलना पड़ेगा क्यों चलूँ, मैं नहीं आउंगी, नहीं आउंगी, कह दिया मैंने अनी बाबा मैं उस्से जवान देखाया हूँ तो आद दिया तुम्हे क्या करूँ, तीन बच्चों के बाद से मेरे शादी करना है और कोई नहीं मिला सारी दुनिया में मुझे उसी के पल्ले बात दिया चुप चुप करता है जाते हैं क्यों नहीं होंगे अरे ये कैसा शोड़ है मुझे तो ये शोद्रा की आवाज मालूम होती है क्या बात है अरे लड़का बैठा है सुन देगा बैठा है शामलागी को नमस्ते करें ने गरूमी बढ़ जो ये शोद्रा क्या बात है देखो ना, मेरी तीन बच्चों कब आप से शादी कर रहे नहीं कुनूगी मैं से शादी कैसे नहीं करेगी ने गरूमी जो मुँ में हताबक देती है क्यो रहा बोलो राधा किशिन जी ज़रा थेरिये क्या सचमुच आपके पहली शादी से तीन बच्चे है जी हाँ लेकिन स्याने हो चुके उनको समालने में लड़की को कोई तकलीफ नहीं होगी तकलीफ नहीं होगी पहली शादी से तीन बच्चे हो कैसी बात करती मुझे क्या जुरूत पडि तो इसे भी क्या जुरूत पडिए आप से शादी करने जाई की इसका मतलब यह है किसी कवारी लड़की को बच्चे वाले आदमी शादी नहीं करने चाहिए हाँ हाँ तो इसमें क्या बुराई है उशा देवी ऐसा होता है हाँ हाँ ऐसा होता है इसलिए कि औरत कमजोर है मुर्दों के आधिन है राधा किशन जी औरतों की भी दिल होता है, उमीदे होती है, उमंगे होती है, कोई भी लड़की ये नहीं चाहती, कि उसकी शादी किसी ऐसे आदमी के साथ हो, जिसके पहली बीवी से बच्चे हैं, ये शोधरा भी उदर को महसूस करती है, उशा देवी मेरी समझ में नहीं आ शामलाल जी, मेरी बाधा है, बस बहुत हो चुप, अममात कुछने शामलाल जी अपको किया दगर थी मेरी मामने में तावराने की, या अजिए अपना गर सबालीए, शांत हो जाए ये राधा किशन जी, आजी आप तो सबको शांत हो गया, अव इसके लिए क्या मोम का दू जो चुका मेरी दक्षना का क्या होगा रादे किशन जी दक्षना काम बिगर गया ने की लो कुछ बुरा तो नहीं कहा मैं नहीं लेकिन दूसरे के मामले में दखल देने के क्या ज़रूरती और फिर ये तो अपनी मर्जी का सवाल है कोई भी लड़के अपनी मर्जी से इसे शादी नहीं करेगी हर लड़की यही चाहती है कि उसका होने वाला पती कवारा हो क्या आप मेरे खैलों से सहमत नहीं क्यों नहीं मैं तो वैसे बात कर रहा था अच्छ अब मैं जाती हूँ बहुत देर हो गई है अब तुम्ही बताओ मैं क्या करूँ अगर मैं ये कहूँ कि मेरे एक बच्ची है तो वो मुझसे शादी नहीं करेगी और अगर न कहूँ तो विश्वास खात है धोका है भाई अगर तु उससे शादी करना चाहता है तो फिर इस रात को छुपाना ही पड़ेगा शादी के बाद पता चल गया तो फिर क्या होगा होगा क्या दो चार दिन गाल फुलाए रहेगी फिर खामोश हो जाएगी वो खामोश होने वाली लड़की नहीं भूशन अरे अवरत का गुस्सा दूद की उबाल की तरह होता है उठा और दब गया मुझे उसके गुस्से का डब नहीं डर है कहीं उसके जीवन की सारी खुश्यां खत्न हो जाए उसकी आखों में हमेशा के लिए आसू नो बच जाए और अवरत के एक आंख में आसू होते हैं एक में हसी तुफिकर न कर शादी कळे फिर देखा जाएगा क्या देखा जाएगा ص怎么了 में छिपकली वाली हालत है मेरी ना चोड़ते बनता है ना निगलते बनता है अरे राम का नाम लेके निगल जा क्या निगलवा रही हो, क्या बात है कुनेन की गोली, उपर से एक पहली चाय पी लेना क्यों तब बे तो ठीक है अरे कुछ नहीं, मौसमी बखार हो गया है खामा खाबरा रहा है, मैंने कहा कुनेन की गोली निगल ले मौसमी बखार के लिए कुनेन बहुत अची है, मैं लाती हूँ लो, खालो नहीं भावी, रहने तो मैं ऐसी ठीप हो जागा रहने की उदो, खालो ना बखार उतर जाएगा ले निगल जा निगल जा मौका है ये भी निगल जा स्रीमान जी, परखुशी हूँ मैं शर्मिनदा हूँ कि बहुत दिन से आपको खतने चार साल तक घर ना आने का मुझे अफसोस है मैं शशी का बाप हूँ, उसे कैसे भूल सकता हूँ मुझे उसके हमेशा याद आती रहती शाद आप पी पढ़कर बुरा नविगा कि मैं बगार आपसे सला मश्वरा लिए शादी कर रहा हूँ जल्दी घर आउँगा, शशी को प्यार आपका कौन है? मिठाया वाली नहीं चाही मिठाई शाद, मिठाउट सी है अरंगे नहीं चाही है खोड़ेसे सुनीचे, शाद शाद क्या दिया रहा मुझे मिठाई क्यों मुफत में मिठाई मिल रही थे और इंकार कर रही थे क्या चल रहा है किसी को प्रेम पत्र लिखा जा रहा है नहीं वैसे मेरे एक बस्त पढ़ लो लेकिन श्रीमान जी आपका खत मिला पढ़कर खुशी हुई मैं शर्मिंदा हूं कि बहुत दिन से आपको खत ना लिख सका चार साल तक घर ना आने का मुझे अफसूस है मैंने सोचा किसी श्रीमतिजु को खत लिख रहे थे अच्छा दिनली से सोह नलवाया था माने तुम्हारे लिए भीजा है मैंने सोचा कॉलेज जाते जते देती जाओं बैठो ना नहीं देर हो जाएगी जाते है अच्छा मैंनी खत आया है लाला शेकर का होगा लो पढ़ो तो क्या लिखा है अजी और क्या लिखा होगा बस यही अच्छा हूँ तंदुरस्त हूँ जल्दी गाओं आओंगा शशी को प्यार वगएरा वगएरा चार साल होगे ऐसे खत आते आते मेरा भी पिता जी को प्यार लिख देना अच्छा कुछ मुझ से तो बोलो मैं भी तो सुन क्या लिखा है शादी यही वजा थी चार साल तक यहाना आने की किसी लड़की के चक्कर में प्रा हुआ था शादी कर रहा है अच्छा नाना मेधी कब शादी करोगे पहले बाप की हो जाने दो बेटी तो हम क्या मना करते थे शादी करने को भला इसमें छुपाने की कौंसी बात थी मेरे जान एक नहीं दो शादिया करे अपनी बच्ची को ले जाए लिखा था कि यहां लड़की के पहने का कोई इंतजाम नहीं है तो अभी तक जवाब नही अपने खसी करने की हो जची करते थादिय करे का की hah जल्दी जोर साथ के लिए चाय बना के लागे जी जल्दी हाहाहा हो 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 अरे ये सब क्या है ये वेशमी साड़ी ये टाई और ये जूते क्या किसी की बारात आने वाली है किसी की बाइरात आने वाली है, कभसे कह रही हूं बजार चलिये बजार चलिये आप आते ही नहीं, मैं खुद कर लाई हूं यह लीजे बिल 500 रुपे का, बहुत अच्या किया, क्या कहा, कितने का बिल? 500 रुपे का, घबरा क्यों गया, तंखा नहीं मिलती, अरे तंखा मिले भी तो क्या फार्दा, तुम जैसी वीवी किसी को मिल जाए, तुसका तो सूपड़ा साफ हो जाए, ओ माई गॉड, वाट कुछ पर कमाई डूब जाती है, कुछ इंकम टैक्स ले जाता है, कुछ बीवी उडाती है, कमाता हूं, बहुत कुछ पर कमाई डूब जाती है, अच्छा, कहो तुम कुछ भी लेकिन यहीं समझदारों का कहना है, कहो तुम कुछ भी लेकिन यहीं समझदारों का कहना है, क् लुटा देते हैं घर को मर्द और घर बनाती है तेरी इन साडियों ने जंपरों ने मार डाला है तेरी दीवाली की खातिर मेरा निकला दिवाला है मैं कड़का हूं मैं कड़का हूं मैं कड़का जेब से तू सेंत कपडों में लगाती है कमाता हूं बहुत कुछ पर कमाई डूब जाती है बसें भी शहर में चलती है आतो चलने दो क्या हुआ बसे भी शहर में चलती है, क्यों तकसी में जाते हो, सिनेमा देखते हो, होटलों के बिल चुकाते हो कमाई आधी बाहर और आगे घर में आती है लुटा देते हैं घर को मन और अगर बनाती है कमाचर हूँ बहुत कुछ पर कमाई ढूब जाती है कमाता हूँ बहुत कुछ पर कमाई ढूब जाती है उबल जाता हो चाहे दूध चाहे रोटी जलती हो पहन कर रेसमी सा अरे मोरी सा हमोरी हमोरी सा नखरवाली नखरवाली सुनले मोरी सुनले मोरी सा सारे गामा पाधानी सा सानी धापा मागारे सा इड़ी साड़ी तू है निपट अनारी पहने लेचमी चाली पहन कर रेसमी साड़ी तुम ऐसे ऐसे चलती हो तुम ऐसे ऐसे चलती हो तुम ऐसे एहे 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 मैं बातें जब सुनाता हूँ मुझे आखें दिखाती है कमाता हूँ बहुत कुछ पर कमा ये तूब जाती है तदा ता हूँ देते हैं पैसा बाद में फिर हाथ मलते है शो बीजोना जाके कह जे हात मलो शो दबा के मूं में सिगरेट आप ऐसे ऐसे चलते हैं मुसीबत सर पे जब आती है बीवे काम आती है लुटा देते हैं घुर को मर्ज त बनाती है कमाता हूं बहुत कुछ पर कमाई हो बजाती है अच्छा यह बात है अच्छा चलो माफ कर दिया, तुम समझती हो, मैं बहुत कंजूस हूँ और नहीं तो क्या? अरे अगर मेरा बस चले, तो दुनिया भर की सारी दौलत तुम पर कुर्बान कर दूँ मकर क्या करूँ, फुरसत ही नहीं मिलती जो जो, बड़े मजाक्या बनते हो यही तो मेरा अशली रूप है लेकिन शादी से पहने तो बहुत गंबिर रहते थे बड़े बगला बगत हो एह, अगर बगला बगत नहोता तो तुम पकड़ाई में कैसे आती एह, तुम पकड़ाई में कैसे आती लो विक्या, अब ये ख़त इस बखसे में डाल दो क्यों? इसमें डाल देने से ये तुम्हारे पिताजी को पहुंच जाएगा मुझे भी इसमें डाल दो ना मैं भी पिताजी के पास पहुंचाऊँ पगली, इसमें सिर्फ ख़त डाला करते हैं जब ये तुम्हारे पिताजी को मिलेगा तो वो तुम्हें लेने आएंगे अब तुम्हारी नई मा आ गई है न? डाल दो ख़त पोस्ट मैन प्यारे शेखर, तुम्हारी शादी हो गई ये पढ़कर हम दोनों को बहुत ख़शी हुई हम कुम के मेले पर जाने का विचार कर रहे हैं इसलिए आकर अपनी बेटी को शेशी को ले जाओ अब उसे उसकी नई मा समाले हमारी ये एच्छा है को की शेशी शेशी राजी कुषे क्यों कैसा है आया पसंद ये सच्छा है ये जूटा मैं पूछती हूँ ये सोने का है ना नहीं पीतल का है इसे पहन कर तो देखो सोने का है अस्मी सोने का सच बोल रहे है इसमें जूट बोली के कौनसी बात है जबान कटवा दूँगा अगर कभी तुमसे जूट बोला हो वह खत पर रहो खत तुम्हारी शादी हो गए ये पढ़कर हम तुनों को बहुत खुशी हुए हम कुम के मेले पर जाने का विचार कर रहे हैं इसलिए आकर अपनी बीटी शशी को ले जाओ ये सब जूट है ना उशा तुमने मुझे धोका दिया है अब मैं यहां नहीं रह सकती तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि तुम्हारी पहले अउरत मिल चुकी है और तुम्हारे एक बच्ची भी है उशा मैं शादी से पहले ही कहना चाहता था मगर तुम्हारे प्यार ने मुझे खामोश कर दिया उश्या मेरे प्यार ने नहीं तुम्हारे स्वारत ने तुमने मेरे आर्मानों का खुम किया है लो समालो अपने घर को उश्या मैं जाती हूँ उश्या मैं अपनी गल्ती को कुबूल करता हूँ तुम कहोगी तो मैं शेच करोगी मुझे तुम्हारी बच्ची से नफरत नहीं तुम से नफरत है कोई भी सौतेली में अपने सौतेली बच्चे से नफरत करती तिस रवच्छे का बहाना लेकर अपने अर्मानों को लूटने वाले पती से बजला लेती है अपने सीने में जलती हुई आग से पती को जलाती है दोशी सवतन नहीं मर्द है तुम हो अब बच रहने दो मेरे बच्ची है तो क्या हुआ क्या तकलीफ दिया उसने तुम्ह और वो तीर जिसका जखन कभी नहीं भर सकता अगर तुम मेरी जगह होती तो महसुस करते हैं मैं अब भी महसुस कर रहा हूँ तुम्हें कोई तकलीफ ने कोई दुख नहीं सिर्फ मुझे परेशान करना चाहती हूँ रहना हो रहो जाना हो चली जाओ नमस्ते उशा देवी कराया ये शोद्रा की शादी लड़का बड़ा अच्छा है तैसीलदार का हैड चपराती है सतर रुपए मिलते हैं और सबसे बड़ी बात यह कि लड़का कमारा है हाँ वो तो मैंने ढूंड़ाई कवारूं का खांदान है बड़ी खुश किसमत है ये शोद्रा मुझदूर चाहिए? हाँ हाँ ये सामान उठाकर अंदर लियाओ बहुत अच्छा कहें को पहले ही तुमने टैक्सी करके मेरे हफ्ता भर के बरत का इंजाम कर दिया तो उठाओ? हाँ उठा दूंगा, माफ करो भई पूशा, तू आ गई बेटी, मैं अभी माला को भेजने वाली थी कुम का मेला देखने चलेगी मेरे साथ हाँ मा, चलूंगी तू इतनी उदास क्यों है बेटी, क्या बात है मा अखर कुछ मुनों से भी बोलेगी या नहीं, क्या हुआ उन्होंने मेरे साथ बहुत बड़ा धोका किया है मा उनकी पहली औरत से एक बच्चा है पहली औरत से, क्या मतलब शेखर की पहले भी शादी हो चुकी है क्या कहा है उसकी पहली औरत वो मर चुकी है उन्होंने आज तक ये बात मुझसे चिपए रखी मैं तो पहले ही कहा करती थी बेटी, जो कदम उठाना हो, सोच समझ कर, अपना भला बुरा देख कर ही उठाना मैं नहीं जाओंगे उनके पास पगली कहीं की, अब तो वही तेरा घर है, वही तेरा पती चल उठान, इलहाबाद चलने की तयारी कर, वापस आने पर सब ठीक हो जाएगा ऐसी बाते ठंडे दिमाग से सोचने की हुआ करती है, चल उठान, इतना छोटा दिल नहीं करते, चल उठान हरी ओम हरी ओम हरी ओम माती में मिल जानारे भाई, माती में मिल जाना माटी में मिल जाना रभाई माटी में मिल जाना दो तिन के जग के मेले में आज रहे कल जाना कल जाना माटी में मिल जाना रे भाई माटी में मिल जाना माटी में मिल जाना रे भाई माटी में मिल जाना बाबुजी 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 ओ बाबु टो पी वाला ओ भैया पगड़ी वाला लेलो लेलो ये मेरी कंठी माला मेरी मला में छिप जाये सब गडबन गोटाला शेर साब को मिले शिठानी और लल्ली को लाला ओ बाबु टोपी वाला ओ भैया पगडी वाला वही सुखी है जिसने प्यारे तेरा मन का दाना माटी में मिल जाना दे भाई माटी में मिल जाना माटी में मिल जाना दे भाई माटी में मिल जाना मेरा पान बनारस वाला हलका कत्था जूना ए जी हलका कत्था जूना जिसने खाली एक गिलोरी छैला बन गए दूना ए जी छैला बन गए दूना सौप सुपारी खुश्बू ठंडक काला पीला चूना मोभा माडवा मगई बनारस बंगला देसी पूना लोगे को नमुना बाबू लोगे को नमुना बाबू लोगे को नमुना बाती बाती के लोग लगाते तेरा नया पुराना माटी में मिल जाना रिभाई, माटी में मिल जाना माटी में मिल जाना रिभाई, माटी में मिल जाना हे चल ले आओ, चल ले आओ, चल ले आओ, चक्की वाले चल ले आओ रुखे वाले चल ले आओ, पैसे वाले चल ले आओ मेरी प्यारी दुकान सबसे न्यारी दुकान देखो देखो नाच रहा है ही अलबेला बंदर जाने किसी का जीव समाया कट पुतली के अंदर कटपुतली के अंदर नाचे राजा ओई नाचे रानी ओई नाचे मस्त कल अंदर नचा रहा है नचाने वाला सब को नाचे लुबाना माटी में मिल जाना जे भाई माटी में मिल जाना माटी में मिल जाना जे भाई माटी में मिल जाना माटी में मिल जाना जे भाई माटी में मिल जाना माटी में मिल जाना जे भाई माटी में मिल जाना माटी में मिल जाना जे भाई आदिने ये लिले दाना आदिने आदिने येजे भुट से वा कि अभी आदिने ये ये जी नाम शशी है उम्रा करीब पांच साल की रंग गोरा गोरा है मेरी बच्ची का शल्वार और कमीज पहने है और उपर तो स्वेटर और कोई खास निशानी जी हाँ गले में सुने का लोकिट है रिपोर्ट तो मैंने लिख लिए जैसे आप गुम्शुदा बच्चों के केम्पे में देख लीजी है आपको लास्ट चुलने इन केम्पे ले जाओ आईए मेरे साथ में पॉली स्टेशन येस जरह फांच नमर फाइदाओ इन में तो नहीं है मेरे मत्ये क्या नाम है तुम्हारा बेती? शर्शी और तुम्हारे पिता जी का? मुझे निक मालूम हो बंबई में है तो फिर तुम किस के साथ आयो? ना ना नाने के साथ मैं नानी के पात जाओंगी बेटी, पुलिस में इतला दे दे हैं चाहिए बिचारे ढून रहे होंगे देखा मा, कितने लापरव हैं ये लोग बच्ची के गले में सोने का लॉकेट डाल दिया मा, ये तो उनके बच्ची है अरे, शेखर के बच्ची है कितनी अच्ची है, कितनी भूली बच्ची है शेखर के बच्ची है नाने के पात जाओंगी मैं तुझे नाने के पात ले जाओंगी मेरी बच्ची हम तो पहले ही शेखर को साथ ले जाने से डरते थे कितनी राह देखे तुम्हारी जब तुम ना आए तो हमने सोचा इस विचारी कौकेली कहा छोड़ जाए क्या करें, बेटा सारा मेला चान माथ पलीस में रपट लिगाई मगर उसके कहीं पता नहीं चला ना मालम किसके हाथ लगी, कहा गई बूकी होगी या प्यासी भगवाल जा दे शेशी, जिद नहीं क्या करते बेटी लो, थोड़ा सा खा लो नहीं, मैं नानी के हाथ से खाऊंगी मेरे हाथ से नहीं खाएगी? नहीं फिर मैं तरी मा भी नहीं बनूगी जा, मैं तुस्से बात नहीं करती क्यों? मुझसे नाराज हो गई? जाओ, मैं तुमसे बात नहीं करती अच्छा बाबा, मैं तुमसे बात करूँगी लो, अब थोड़ा खाना खालो फिर नानी को बुलाऊंगी नाना को भी? हाँ, हाँ, नाना को भी, नानी को भी, दोनों को बुलाओंगे, हाँ, खाना खालो अब सुनो बेटा, खाना खाने के बाद थोड़ा सा सोना अच्छा होता है, चलो अब सोजा तुम गाना गाओ, मैं सोती हूँ अच्छा बबबा मैं गाना गाती हूँ चलो सो जा अब क्या हो गया यह नहीं गाना फिर कौन सा जो नानी गाती हो गाना मुझे नहीं आता हो गाना आता ही क्या है तुम्हे अच्छा कौन सा गाना गाती थी नानी बताओं पहले आप सो फिर बताओंगी अच्छा लो मैं सो ज सोजा मेरी नन्य मुली सोजारी, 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 सोजा, सोजा अच्छा बबाब मेरी नीन पूरी हो गई, अब तुम सोजा वहन जी, नीचे शेखर बाबबो आई आपसे मिलने देखो, तुम जड़ा शशी के पास बैठना और थोड़ी दर के बद चाय ले आना उशाद जिस बच्चे की वज़े से मुझ में और तुम में जगड़ा हुआ वह बच्चा कुम के मेले में खो गया भगवान जाने जिन्दा है या मर गया मेरे अब कोई बच्चा नहीं मुनासिब समझो, तुघर वापस चलो मैं अपनी गलती को कुबूल करता हूँ, मुझे माफ कर दो इंसान ही से गलती हुआ करती है और इंसान ही माफ करता है मैं भी आपसे मौफ ही चाहती हूँ तुम ठीक ही जगड रही थे उशा, तुमने कोई गलती नहीं की मैंने भी गलती की है वच्चन दीजे कि आप मुझे मुझे मौफ कर देंगे मैं वच्चन देता हूँ मैंने दुनिया से आपसे एक राज को छिपाये रखा लेकिन अभी इस राज का छिपाना नमुम्किन हो गया है कैसा राज? मेरे भी एक बच्चा है तुम्हारे बच्चा है? हाँ, मेरे पहले शादी से एक बच्चा है तो तुम्हारे पहले भी शादी हो चुकी है? हाँ वो मेरे गले में बच्चा डालकर चलते बने तुमने मुझे पहले क्यों नहीं कहा? इसलिए कि फिर आप मुसे शादी नहीं करते तो फिर किस बिना पर तुम मुसे जगड रहे थी? क्या अधिकार था तुम्हे यह कहने का? कि कमारी लड़की को बच्चे वाले आदमें से शादी नहीं कहनी चाहिए? इनसान ही से गलती हुआ करती है मैं अपने गलती कबूल करती है आप अभी अभी कह रहते कि इनसानी गलती करता है और इनसानी मौफ करता है मुझे मौफ कर दीजी मौफ कर दिया मैंने मा को आ जाने दीजी मैं भी चलती हूँ आपके साथ मा मा आये बेटी तब तक आप चाय पी लीजे, मैं तयारी करती हूँ मा तु कहां गई थी? तेरे पिताजी आये है न, चलो अग हम घर जाएंगे पिताजी अब तेरे लिए मिठाई लाएंगे, खिलो ने लाएंगे चलो चलो कपड़े बदल लो मा, मेरी पिताजी कैसे है? बिल्कुल तेरे जैसे तेरे जैसा मू, तेरी जैसी नाक, तेरी जैसी बड़ी बड़ी आँखे चलो चलो जल्दी कपड़े बदल लो बेहन जी, शेखर बबु चलेगे, चाय भी नहीं पी चलेगे? मुझे घर मालूम है उशा, यह क्या कर रही है? मा, वो मुझे लेने आया थी, मैं जा रही हूँ क्या कहा? शेखर आया था? ए भगवान, तुरा लाख लाख चुकर है बेटी, पुरानी बातों को भूलकर इस मासूम बच्ची को सीने से लगा और अपनी गिरिस्ती को संभाद जो कुछ होना था, सो हो गया तु अपने पिता जी के पाथ जाएगी? मैं और मा दोनों जाएगी अपने पिता जी को नमस्ते कैसे करेगी? शेखर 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 यह देख यह है तेरे पिताजी नमस्ते कर बेटा नमस्ते पिताजी ऐसी क्या जल्दी थी? अकेले ही चले आए शायद मेरे साथ आने में शरम लगती होगी न? देखिए अगर लोग पूछेंगे तो मैं इसे आपकी पहली बीबी की बच्चे कहूँगING शायद उसका नाम शेशी था न? मैं इसे भी शेशी कह कर पुकारा करोंगी देख आधसे तेरा नाम शेशी है क्या है तेरा नम बेटा शेशी मेरे पियारी बेटी शेशी तुम चाय भी नहीं पीकर आए लो तुम शेशी को संबालो, मैं तुम्हारे लिए चाय बनाती हूँ तता जी क्या देख रही है? तुमारी नाक मेरी नाक? मा कहती थी, तुमारी नाक मेरी जैसी है मारी नाक तो बहुत बड़ी है मेरी नाक तो कट गई कहा कट गई यह तो है? हच, बाग यहांसे तु जाती है कि निहांसे? नहीं जाओंगी, तुमारे गोज में बैटेगी अरे, अरे, जाकर अपने मा की सर पर बैट क्या बात कर रहे हो तरपे कोई बैठता है ओ तो तू बैठी है मैं चला बहार जा रहे हो चाय पीकर जाना अभी तयार हो जाएगी मुझे नहीं चाहिए और खाना अभी नहीं पूख लगे कि तरव रहेंगे मांगेंगे केभी बच्चा तू ने चुपाया उसने भी चुपाया शेखर मेरी राय तो यह है कि अब इस गबड घोटाले को चुपा ही रहना नहीं भूशन ये मुझे से नहीं सहाजाएगा क्या नहीं सहाजाएगा बाशेखर बाबू मान गया मान गया आपको मुझे तो उशा देवी ने कल ही बताया कि सची आपकी बच्ची है खुल मिर्चे जोकी उशा देवी की आखों मी बड़ा चालाग समसी थी अपने आपको शेखर बाबू आपका भी जवाब नहीं है चार साल की बच्ची को अंडरग्राउंड कर दिया बड़े अफसोस की बात है आप मजाब उड़ा रहे हैं और इस बेचारे घर में लड़ाई मची हुई बुशन जी अब इनके घर में तो लड़ाई मचने की बज़े है पर बीरे घर में तो बगैर बज़े ही लड़ाई मच गई यशोद्रा की भावी ने रात भर सोने नहीं दिया अब शादी के दस साल बाद मुझसे पूस्ती है कि तुम्हारे तो कोई बच्चा नहीं शादी से पहले का और कुछ कहना है बस और क्या कहना है भगवान उमर लगाए आपकी बच्ची को बड़ी प्यारी बच्ची है और कुछ अभी तो फेरी पर जा रहा हूँ फिर घर आकर इत्मिनान से बातें करूंगा अच्छा नमस्ते ये बड़ी अकलमंदी की उशा ने उस बच्ची को तेरी बच्ची कह दिया अब मेरा कहा मान तू भी आज से उसे अपनी बच्ची कहा कर समझा अच्छा मजाता हूँ पिता जी मैं बंदूग चलाती हूँ तुम मर जाओ तुम मर अंदर जाकर मरोंगे बंदूग मारा पिता जी मर गए पिता जी मर गए पिता जी मर गए ऐसा नहीं कहा कर तुम कहीं जोटोर तुमी आए उठा ना ये क्या होगा शेशी बच्ची राम जरा जन्दी चपा दिला तुम चाहिए इसका ख्याल है पेड से बांदो इसके एक नवैला आर उस दिन कहते थे मेरे सिने में सौतेलेपन के आग जूरी है अब शायद तुम्हारे सिने में बारिश हो रही है सौतेलेपन के लो मैं इसका जूटा खाऊं धरम थोड़ी बिगर जाता है इसका जूटा खाने से आईए और पुरो से देती हूं मुझे नहीं चाहिए खिलाओ इसे ही मैं इसे खिला ही रही हूं आप भी आईए और शांती से खाना खालीजे मुझे नहीं खाना है आपकी इच्छा खाईए और न खाईए मैं इसे तो घर से नहीं निकाल सकती मा आईए बेटे ज़र ये चादर बिच्छा ले न इसे अपने पास भी ठालीजे मैं अपी दूद गरम करके आते हूं यहां बैठना है पिताजी के पास पिताजी खबरदार जो मुझे पिताजी कहा तो कहांगी पिताजी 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 चुट चुट किताजी बाज नहीं आएगी तु किताजी बड़ी शहसान है तुम है बड़े खुश नजर आ रहे हैं बाप बीटी बगया से चुट आज तो शशुक अपने पास ही सुला लो यहां नहीं तुम ही अपने सीने से लगा कर रखो इसे मैं तो इसे सीने से लगा कर रखूंगी मगर तुम्हारे कौन से कांटे चुभो देती है तीर मार देती है चलो शशी तुम मेरे साथ चलो जिंदगी हसीन है यह जिंदगी हसीन है जिंदगी से प्यार कर मैं हूं तेरी जिंदगी मुझ पे एतबार कर मुझ पे एतबार कर जिंदगी हसीन है यह जिंदगी हसीन है जिंदगी से प्यार कर मैं हूं तेरी जिंदगी मुझ पे एतबार कर मुझ पे एतबार कर कितनी हसी है देख ले खुझड़े चमन के ये कली मेरे चमन में आखिनी तेरे चमन की ये कली चाहते हूं ऐसे तु भी इसको प्यार कर मुझ पे एतभार कर जिन्दगे हसीन है ये जिन्दगे से प्यार कर मैं हूं तेरे जिन्दगे मुझ पे एतभार कर मुझ पे एतभार कर तु तो मेरे साजन की एक छोटी से तस्विर है तु आखां के रोशनी तु मेरे तक्दिर है प्रीक मेरे बार बार कहते है पुकार कर मुझ पे एतभार कर जिन्दगे हसीन है ये जिन्दगे हसीन है जिन्दगे से प्यार कर मैं हूं तेरे जिन्दगे मुझ पे एतभार कर मुझ पे एतभार कर मैंने तुम्हारे प्यार को आज आजमा लिया हसके एक राज को सीने में छिपा लिया कुना गली लगास की मैंने गली लगा लिया मेरी जीत हो गई आज तुमसे हार कर मुझ पे एकबार कर मुझ पे एकबार कर जिन्दगे हसीन है ये जिन्दगे से प्यार कर मैं हूँ तेरी जिन्दगे मुझ पे एकबार कर मुझ पे एकबार कर जिन्दगे हसीन है ये जिन्दगे जरा इस फॉर्म पर दस्खत कर दीजी दस्खत हाँ आज मैं से स्कूल भेज रही हूँ बाप के दस्खत चाहिए मैं इसका बाप नहीं तो और कौन है वही कमीना जिसकी याउलाद है तुम्हारी याउलाद है तुम ही इसके बाप हो उशा मैं बहुर बरदाश नहीं कर सकता यहां नहीं रहेगी ले जाओ इसे यहां से यहां से यहीं रहेगी और मैं भी यहीं रहूंगी शादी की है आपने मुझसे शादी नहीं बेवकूफी की है अपने सुक की बरबादी की है इसे यहां से ले जाओ नहीं तो तुम्हें भी जाना पड़ेगा इसके साथ हम दोन नहीं तो और क्या, दूसरे का पाप मेरे घर में छुपाना चाहती हो, तुम भी अपना पाप मेरे सर पर थोपना चाहते थे, अपनी पहले वरत के बच्ची मेरे गले डालना चाहते थे, अगर मैं कुल्टा हूँ तो तुम्हेज़ा। ज्ञती हमें! मा, मा! उसे कहा छोड़े जाती हो? मा, मा! मा, मा, मा! चुप, निकल याचे, पुझे अपनी माके साथ, चुप, निकल याचे! जा, निकल याचे! जाव नमा किसाथ जाव कुछ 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 जिए Comics जिए podr ऑप कुछ कुछ उशा! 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 उशा उशा कहा है शाशी? कहा है मेरी बच्ची? उशा ये तुमने कया? बड़ा जुल्म किया तुमने उशा मुझत पर! तुमने मेरा इतना शक्तिमतान के उँ लिया? ये तुम क्या कह रहे हो? मैं तो उससे घर छोड़ कर आई थी तुम उसे छोड़ाई थी लेकिन मैंने उसे मार कर घर चे बाहन निकाल दिया था मेरे दिमार पर धूच और सवार हो गया था यानी आई किया नहीं तो तो फिर खाह गई थेरा फिर आप तो उशा तुम घर जाओ मुदर देखता हूँ नहीं मिली? नहीं, मुदर तुम नहीं है कहा चलीगे? वो रही, शाषी, शाषी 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 किने बागी नारी यह आगे अगे कुलना कम गारे ला जो राख outta जलू жक। कि कव रे निगॉरी फिरो के अले और एक शटलू यो डाम स्थेश्ट, करने लोगा पर जाले दो जाले प्ड़ी एक प्राप्त प्रटी == खड़िय तस गडराखी तसना डादी खुर्ल प्सी खशी खुर्सी खशीये बाबुजी, बच्ची तो यहा है, कहा है, यह रही विर सेची रचीं बादें, कहा है dalünf deliveriesBen trapped in the table ऐुषा उषा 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 उषा, उषा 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 ईषा मारने वाले से बचाने वाला ज्यादा बलवान मुझे माफ कर दो उशा मैंने तुम्हारे मुग पर थपड मारा है तुमने कोई नई बात नहीं कि बहुत से लोग मारते हैं और अवरतों को मगर अफसर सी इस बात का है क्या औरत का बेहादी फिर भी खामोश रहता है सब कुछ भूल जाता है मैं शर्मिंदा हूँ उशा मगर तुमने जो थपड मुझे मारा है उसे मैं कभी नहीं भूल सकता है मैं तुम्हारे वेचारूं के कदर करता हूँ मुझे माफ कर दो उशा शशी जिन्दगी हसीन है जिन्दगी से प्यार कर मैं हूँ तेरे जिन्दगी मुझे एतबार कर मुझे एतबार कर मुझे का जिन्दगी झाङ